तो दोस्तों, जैसे हम जानते हैं कि diabetes में शुगर लेवल्स का नॉर्मल रखना बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। जितनी ज़्यादा शुगर लेवल्स हाई रहेगी उतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस बढ़ते जाएंगे और जितनी देरों तक हम शुगर लेवल्स को नॉर्मल रखेंगे उतनी ही हमारी शुगर लेवल्स और कॉम्प्लिकेशंस हमसे दूर रहेगी। तो सबसे ज़रूरी होता है ये रेंज जानना कि Normal Range क्या होती है और diabetes कब होती है। ऐसी क्या वैल्यूज़ है जो आने पे आपके डॉक्टर्स आपको कहेंगे जी हाँ ये आपका रिपोर्ट नॉर्मल है कि नहीं, ये आपके रिपोर्ट में diabetes आई है। सो, हम इसे तीन तरीके से जांच करते हैं, HbA1c, fasting blood glucose and post prandial या post meal blood glucose. HbA1c ये टेस्ट है जो आपके तीन महीने की एवरेज शुगर दिखाता है आपके ब्लड में की। ये आप कभी भी जाकर रैंडम ब्लड सैंपल पे होने वाली टेस्ट है जो आपके डॉक्टर आपको एडवाइस कर सकते हैं। फास्टिंग शुगर ऐसी टेस्ट होती है जिसमें आपको लगभग एट आवर्स की फास्टिंग एडवाइस की जाती है। सो, एक एग्जाम्पल, जैसे आपका रात का डिनर हो चुका है तो रात के डिनर से लेके सुबह उठने तक आप कुछ खाओगे नहीं, पानी पी सकते हो और आप जो पहला ब्लड सैंपल देते हो उसे हम कहते हैं fasting blood sample. Post meal blood sample क्या होता है, जो आपके खाने के बराबर से दो घंटे बाद दिया जाता है। ये टाइम हम कैसे काउंट करते हैं? So this counts from first bite. जब आप पहला निवाला खाते हैं तब से लेकर बराबर दो घंटे बाद जो हम सैंपल देते हैं उसे कहते हैं पोस्ट मील सैंपल। अब इनकी वैल्यूज़ क्या है जो नॉर्मल है, प्री डायबिटिक है या डायबिटिक है। तो अगर आप HbA1c test करते हो और आपकी HbA1c value कहीं भी बिटवीन 4.5 टू 5.6 के बीच में आती है तो आप नॉन डायबिटिक हो, मतलब आपको diabetes नहीं है। अगर आपकी HbA1c value 5.6 से लेके 6.4 के बीच में आएगी तो इसे हम प्री diabetes यानी diabetes की पहली सीढ़ी, diabetes होने की पहली सीढ़ी, उस स्टेज को कहते हैं प्री diabetes. और अगर एनीवेयर आपकी HbA1c value 6.5 के ऊपर आती है तो आपको diabetes डिटेक्टेड ऐसा कहा जाता है। प्री diabetes जब शुरू होती है, अगर हम यही से हमारी लाइफस्टाइल को सुधार ले, हम रेगुलर एक्सरसाइज चालू करें, मीठा कम कर दे, कार्बोहाइड्रेट कंजम्पशन पे ध्यान दे, तो आप इसको नॉर्मल में ला सकते हो।
और अगर इधर से आपने ध्यान नहीं दिया तो आप डायबिटिक हो सकते हो। सो प्री diabetes एक ऐसे सिचुएशन है जो आपको नॉर्मल पर भी ले जा सकती है और जो आपको diabetes की तरफ भी ले जा सकती है। HbA1c में मिनिमम गैप होना चाहिए थ्री मंथ्स का। अगर आठ घंटे बाद जो आप पहला ब्लड सैंपल देते हो आपके फास्टिंग ब्लड शुगर लेवल का, और आपकी फास्टिंग शुगर कहीं भी बिटवीन 70 टू 100 मिलीग्राम पर डेसीलीटर के बीच में आती है, इसका मतलब आपको diabetes नहीं है। अगर यही लेवल आपकी 101 टू 126 के बीच में आती है तो इसे हम कहते हैं प्री diabetes. और कहीं भी फास्टिंग लेवल अबाव 127 आती है तो इसे हम कहेंगे diabetes. पोस्ट मील सैंपल, तो जब हम पहला पोस्ट मील सैंपल करते हैं और कहीं भी वो वैल्यू अगर 120 टू 140 मिलीग्राम पर डेसीलीटर के बीच में आती है, so this is absolutely normal, मतलब आपको diabetes नहीं है। वही अगर ये वैल्यू 141 टू 199 के बीच आती है, इसका मतलब प्री diabetes शुरू हो चुकी है। और कोई भी वैल्यू 200 के ऊपर आती है खाने के बाद, तो इसका मतलब आपको diabetes डिटेक्ट हो चुकी है। सो, ये भी आपने क्या खाया है, कितना खाया है, उस पर निर्भर करता है। कई बार अगर हमने बहुत कार्बोहाइड्रेट रिच फूड या जिसमें बहुत ज़्यादा शुगर थी ऐसा खाना खाया है, जिसमें चावल है, आलू है, रोटी भी है, ऐसा सब अगर हम खाते हैं और इसके बाद तुरंत शुगर चेक करते हैं, तो कई बार थोड़ी सी शुगर्स हमारी बढ़ी हुई आ सकती है। और वही अगर आप इसे फिर से नॉर्मल खाना खाने के बाद जो आप रूटीन में खाते हो और चेक करें तो शायद वो नॉर्मल भी आ सकती है। सो, खाना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो आपके शुगर लेवल्स को डेविएट करता है। उसके बाद आप कितना खा रहे हो, किसी दिन अगर आपकी पसंदीदा चीज़ें बनी हो और आपने ओवर ईटिंग की है और अनजाने में या जस्ट आपको देखना था कि आपकी शुगर्स कैसी और आपने खाने के बाद शुगर चेक की है और वो शुगर लेवल बढ़ी हुई आई है, सो ये ओवर ईटिंग की वजह से भी हो सकती है। सो इसे कंफर्म करने के लिए भी आप HbA1c और फास्टिंग पीपी बाद में फिर से रिपीट ज़रूर करें। अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, बहुत तान तनाव है, आपकी नींद ठीक से नहीं हो पा रही है, आप पहली रात में पूरा स्ट्रेस की वजह से, टेंशन की वजह से सो नहीं पाए हो, तो इस वजह से भी आपके शुगर लेवल्स ऊपर नीचे हो सकते हैं। अगर आपने शुगर करने के पहली रात में बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम किया है तो उससे भी आपके शुगर लेवल्स बढ़ सकती है। सो ये बहुत छोटी छोटी बातें होती है जिसको आपको ध्यान देना ज़रूरी है कि अगर आप आज शुगर लेवल्स टेस्ट कर रहे हैं तो आपने पहले दिन बहुत हेवी खाया है, बहुत मीठा खाया है, बहुत ज़्यादा राइस खाए हैं, बहुत मिठाई खाई है, अल्कोहल लिया है, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं।
जो आपकी शुगर लेवल्स को कम या ज़्यादा करती है। अगर आप बहुत फिज़िकली एक्टिव है, आपका काम बहुत भागा दौड़ी का है, तो हो सकता है ये आपके शुगर लेवल्स को कम भी रखे। अपोजिटली अगर आपका काम सेडेंट्री है, बैठे हुए ही आप घंटों घंटों बैठे हुए लैपटॉप पे काम करते हो, अपने मोबाइल पे काम करते हो, तो जब आपका वज़न बहुत बढ़ते जाता है, आपकी शुगर लेवल्स बढ़ती जाती है। सो ये सारी चीज़ें एक दूसरे से लिंक्ड होती है। जितना ज़्यादा आपका फैट होगा, वज़न होगा, बीएमआई ज़्यादा होगा, उतने चांसेस होंगे आपके शुगर लेवल्स हाई होने के। सो ध्यान रखिए कि जो हम लाइफस्टाइल अपनाते हैं, हम जैसा खान पान रखते हैं, जैसी नींद हम लेते हैं, इन सब चीज़ों पर हमारी शुगर लेवल्स, हमारी हेल्थ ज़्यादा डिपेंड करती है। तो ध्यान देना है कि हेल्दी लाइफस्टाइल रखें जिससे आपकी हेल्थ अच्छी रहे, आपको diabetes, ब्लड प्रेशर ऐसी चीज़ों से कोई धोखा नहीं रहे और आप इन सबको कंटिन्यू करते रहे ताकि ये चीज़ें आपसे हमेशा दूर रहे। Thank you.